जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने ही भाई के यूट्यूब चैनल prediction राजा में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं Northern Brave women versus Otago Sparks women के बीच में खेला जाएगा New Zealand women super smash और वनडे ट्रॉफी, उसको लेकर डिटेल्स में देख लेंगे दोस्तों। और ये मैच आप लोगों के लिए मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि अच्छा खासा हो सकता है और इस मैच में आप लोग थोड़ा सा अपना इन्वेस्टमेंट को भी इंक्रीज कर सकती हो। रीज़न क्या है कि ये एक तो मैच खेला जाएगा तीन बज के चालीस मिनट मॉर्निंग में, तो आप लोग इस बात को ध्यान रखना, अगर आप लोग तीन बजे के आसपास मॉर्निंग में उठ पाओ तो कंटेस्ट को एडवांस में ज्वाइन करना स्टार्ट कर दो। अगर दोस्तों आप नहीं उठ पाओगे तो आप लोग कंटेस्ट एडवांस में ज्वाइन करके मत रखना। मेरा चांसेस अस्सी परसेंट के आसपास है कि मैं आप लोग को उठ के फाइनल टीम टेलीग्राम पर जरूर दूंगा। तो टेलीग्राम पर जाकर सबसे पहले ज्वाइन हो जाओ। टेलीग्राम पर ज्वाइन होने के लिए सबसे जो सिंपल तरीका है वो आपको जाने इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में, और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिख जाएंगे टेलीग्राम चैनल का लिंक। उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए, जहां पे तकरीबन आपको 70 के सब्सक्राइबर के आसपास ऑलरेडी मेंबर जुड़ते हुए नजर आ गए होंगे। उसके ऊपर क्लिक करके दोस्तों आप लोग को ज्वाइन हो जाने हैं। उसके बाद मैं एक दो चीज़ क्लियर कर दूं दोस्तों कि इंस्टाग्राम पे मेरे नाम से ही एक कोई फेक आईडी चल रहा है prediction राजा, जहां पे बहुत सारे बंदे को मैंने फॉलो किए हुए हैं, वहां पे दिखाया जा रहा है, तो बिल्कुल फेक आईडी है। मैंने सिर्फ दो बंदे को वहां पे फॉलो किए हैं, वो भी मेरी बहुत क्लोज फ्रेंड है, उसको मैंने किए हैं फॉलो वहाँ पे, और तकरीबन चौंतीस सौ के आसपास मेरे फॉलोअर्स हैं। इस बात का आप लोग वहाँ पे ध्यान दीजिएगा। फिलहाल मैं बात कर रहा हूँ। इसके बाद आप लोगों को एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि मेरा कोई भी किसी भी जगह पे पेड नाम की चीज़ मैंने यूज़ नहीं किया हुआ है। तो अगर कोई मेरे नाम से आपसे कहता है कि मैं prediction राजा बोल रहा हूँ, मुझे आप पाँच सौ दो हज़ार दो, दो हज़ार दो, मैं आपको जीएल का टीम दूंगा, तो मेरे लिए आपके पास एक ही वर्ड है कि उसको आप प्यार से दो तीन गाली दे के वहाँ से निकल जाना, ठीक है। क्योंकि ना तो मैंने पेड को लेकर कहीं कुछ बोला है और ना मैं लेने वाला हूँ और ना मैं इन चीज़ों को सपोर्ट करने वाला हूँ। बिल्कुल क्लियर कट है। मैं आप लोगों के लिए जैसे काम कर रहा हूँ वैसे ही काम करूँगा, बिल्कुल फ्री में। और मैं हमेशा पेड को अवॉइड करता हूं। आप लोगों को मैं बोलूंगा कि इन सब चीज़ों से दूरी बना के चलना, क्योंकि कोई आपको कह के जितवा नहीं सकता। वहां पे एक्सपर्ट आपके लिए बिल्कुल फ्री में मेहनत करने वाले हैं। और दोस्तों जो फ्री में आपके लिए मेहनत करते हैं उनको थोड़ा बहुत आप सपोर्ट भी करो अच्छे से, और इन पेड वाले को कम से कम दो चार गाली तो जरूर जाके दो। अब आइए मैच को लेकर बात कर लेते हैं। तो टैगो स्पार्क्स की टीम की विनिंग चांसेस मुझे यहाँ पे ज़्यादा दिख रहा है। अगर परसेंटेज बेसिस पे बात कर लें तो टैगो के विनिंग चांसेस तकरीबन जो है वो अस्सी परसेंट के आसपास हैं। वही अगर नॉर्दर्न ब्रेव को लेकर बात कर लें तो इसके विनिंग चांसेस तकरीबन बीस परसेंट के आसपास रह जाती है। और टॉस के बाद जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आएगी हेली जॉनसन को लेके कि वो कन्फर्म खेलेगी कि नहीं, क्योंकि इन दोनों टीम का लास्ट में टी ट्वेंटी मैच भी अभी दोस्तों आज रात में हुआ था, अगर आप लोग सही हो तो।
वहाँ पे क्या हुआ कि हैली जॉनसन प्लेइंग इलेवन से बाहर थी। रीजन बताया गया तो थोड़ा सा इनको मैच से पहले इंजर्ड हो गई थी वो, यही इसी रीजन से वो जो है ये मैच को मिस की थी। तो क्या 24 आवर्स में फिर से वो फिट होके प्लेइंग इलेवन हिस्सा बन पाएगी कि नहीं, ये तो हम लोग फाइनल टीम में ही समझ पाएंगे। तो ओटैगो स्पार्क्स के विनिंग चांसेस यहाँ पे अस्सी परसेंट के आसपास है। वही अगर हम बात कर लेंगे नॉर्दर्न ब्रेव की तो इसके विनिंग चांसेस तकरीबन बीस परसेंट के आसपास है। तो आपको मैक्सिमम प्लेयर जो है वो ओटैगो स्पार्क्स के ट्राई करने हैं। आइए पहले देख लेते हैं लाइकली प्लेइंग इलेवन दोनों टीम का क्या रह सकता है। ओटैगो की बात करें तो यहाँ से आपको दिख जाएंगे सूजी बेट्स, उसके अलावा कैटे अब्राहम, साथ में सी ब्लैकली। ओडीआई में कैटे अब्राहम जो है वो ओपन करते नजर आने वाली है, इस बात को याद रखिएगा। सी ब्लैकली, पॉली इंग्लिश, हैली जॉनसन और कैटी मार्टिन। कैटी मार्टिन और पॉली इंग्लिश दोनों का बैटिंग पोजीशन जानना बेहद ही जरूरी है। और कैटी मार्टिन ऊपर आएगी खेलने के लिए तो हम लोग मार्टिन को ट्राई करेंगे, और इंग्लिश ऊपर आती है खेलने के लिए तो हम लोग इंग्लिश को ट्राई करके अपने फाइनल टीम में जाएंगे। और ये भी देखना जरूरी है कि कैटी मार्टिन और इंग्लिश में विकेट के पीछे कौन जो है अपनी भूमिका निभा रही है। मोस्ट प्रोबेबली मार्टिन ही आपको दिखेगी विकेट के पीछे। Bella James, Emma Black ODI के ट्रंप कैप्टन वीसी की पिक में से एक हो सकती है। कार्सन, सोफी ऑल्डरसो और मॉली लॉ आप लोग को दिख जाएंगे। अगर सामने की टीम को लेकर बात कर ले तो आपको नजर आ जाएंगी Kate Anderson, Holly Topp, Sam Burwell, Naomi Matthews, Nancy Patel, Lucy Boucher, Alyssa Roth, Emma Baker, C Sarsfield, K Knight और एम हाइड आपको नजर आने वाली है। डेथ बॉलिंग के लेकर बात कर लेगा ओटैगो की तरफ से, तो अगर यहाँ से जेनसन खेलती है तो ये आपको दिखेंगी, साथ में कैटे अब्राहम ओडीआई में कम बॉलिंग करती है लेकिन जो भी करेगी वो डेथ में आके स्पेल डाल देगी। उसके बाद अगर सामने टीम से लेकर बात कर ले तो यहाँ से आपको नजर आ जाएंगे डेथ में, एक तो दिख जाएंगी यहाँ से एम हाइड, दूसरा सर्सफील्ड, या कभी कभी मैंने देखा है कि कैटे एंडरसन भी डेथ में गेंदबाजी करने अपने आप को लेकर आती है। और कैटे एंडरसन रिसेंटली गेंदबाजी की है क्योंकि टी ट्वेंटी में ये बीसवां ओवर डालने आ गई थी। इसका मतलब ये है कि वैसे भी कैप्टनसी भी है और अपने आप को बॉलिंग में ये बैक करेगी, इसमें कोई दोहराई नहीं है। अब चलिए हम देख लेते हैं दोनों टीम का रिसेंट मैच का परफॉर्मेंस। और एक बात के लिए सॉरी दोस्तों कि मैंने आप लोग को वीडियो के स्टार्ट में बोल दिया कि मैच का डेडलाइन जो है तीन बज के चालीस मिनट है, जबकि ये मैंने पाँच दिसंबर वाला जो इसका टी ट्वेंटी का कंटिन्यू टूर्नामेंट होगा उसका डेडलाइन तीन बज के चालीस मिनट है। इस मैच का डेडलाइन आप लोग को दो बज के तीस मिनट ही दिखने वाला है, इस बात को याद रखिएगा। रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि मैंने आप लोग को स्टार्टिंग में गलत इन्फॉर्मेशन दे दी थी। ये मैच का जो डेडलाइन है वो है दो बज के तीस मिनट, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं दोनों टीम का जो मैच खेला गया है तो वहाँ पे दोनों टीम ने कैसी प्रदर्शन की है। तो यहाँ देखिएगा ओटैगो स्पार्क्स की टीम कैंटरबरी मैजिशियन को बीट करके आ रही है। वहाँ पे अगर हम बात करेंगे गेंदबाजी में तो आपको नजर आ जाएंगी ईमा ब्लैक ने सात ओवर डाली थी बयालीस रन एक विकेट, मॉली लो आठ ओवर तैंतालीस रन दो विकेट, जेनसन दस ओवर तैंतीस रन दो विकेट। इब्राहिम देखिएगा स्पेल सिर्फ तीन ओवर डाली है मैडम जी, तीन ओवर ग्यारह रन जीरो विकेट। लेकिन अगर यहाँ से हैली जॉनसन नहीं करती है तो फिर इब्राहिम आपको अच्छा खासा स्पेल डालते नजर आ जाएंगी। और सबसे बड़ी बात इनके पास क्या होती है ना कि आपको पैंतालीस से पचास में स्पेल जरूर डालते हुए नजर आने वाली है। इसके अलावा एडन कार्सन आठ ओवर चौबीस रन तीन विकेट। नीचे आने पे आपको दिख जाएंगी सोफी ओल्डर्स, तो टी ट्वेंटी में भी इनका बेहतर फॉर्म था, नौ ओवर बयालीस रन दो विकेट। बात करेंगे अगर बल्लेबाजी में सूजी बेट्स लगातार ओडीआई में फ्लॉप चल रही थी, कैटे अब्राहम।
66, Bella James 26, C Blakely 63, Katey Martin 20 और पॉल इंग्लिश ने की थी तीन रन। अब अगर बात कर लेंगे इससे पहले जो खेला गया तो टैगो स्पार्क्स का मैच, इसके बाद एक और खेला गया था कैंटरबरी मैजिशियन के साथ, जहां पे कैंटरबरी मैजिशियन सात रन से ये मैच को निकाल ली थी। गेंदबाजी में बात कर लेंगे तो इमा ब्लैक ने डाली थी आठ ओवर चौवालीस रन जीरो विकेट। इसके अलावा मॉली लो सात ओवर पैंतालीस run zero wicket, Hayley Johnson दस में छत्तीस रन दो विकेट, ईडन कार्सन सात ओवर चौवालीस run zero wicket, Sophie Elderson दस में बासठ रन दो विकेट, कैटे अब्राहम सात ओवर पैंतालीस रन तीन विकेट। यहाँ पे एक बात ध्यान दीजिएगा कि कैटे अब्राहम आपके लिए तब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी जब इनका पहली गेंदबाजी आएगा। इस बात को रिपीट कर रहा हूँ, कैटे अब्राहम आपके लिए तब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी जब इनका पहले गेंदबाजी आए। रीजन क्या है कि आपको तो ओपन में बूस्ट करके देगी ही ये, प्लस हो सकता है कि जेनसन का उस कंडीशन में बल्लेबाजी ना आए। कैटे अब्राहम आपको अगर दो विकेट भी निकाल देती है तो आपको कम से कम ये 40 से 50 पॉइंट बैटिंग से देने के आराम से मद्दा रखती है। टेक्निकल साउंडेड प्लेयर में से एक है। बात करेंगे बल्लेबाजी में तो यहाँ से कैटे अब्राहम फिर से 56 की थी, लेकिन एक बार फिर ध्यान दीजिएगा आप लोग हैली जॉनसन को लेकर 76 रन, ठीक है। तो ये बल्ले और गेंद दोनों से पॉइंट आपको देते हुए नजर आ रही है। Bella James zero, Hayley Matthews 76, Katey Martin 60, Polly English तीन और यहाँ से पॉली इंग्लिश दो और ब्लैकली का बैटिंग पोजीशन देखिए काफ़ी नीचे यहाँ पे आ गया है। तो C Blakely technical sounded player, अच्छी प्लेयर है, लेकिन ये बेला जेम्स से नीचे आ रही है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। बाकी आफ्टर टॉस तो आप लोग को मालूम चल ही जाएगा कि किसका बैटिंग पोजीशन क्या है। ओटैगो स्पार्क्स का हमने यहाँ भी बात कर ली, दो मैच इसका ऑलरेडी यहाँ पे जो है खेला गया किसके साथ, कैंटरबरी मैजिशियन के साथ, और इनका दो मैच जो है वो खेला गया है सेंट्रल हिंड्स के साथ भी। तो थोड़ा अगर उसको हम देख ले तो वहाँ पे पहला मैच में क्या हुआ था, ओटैगो स्पार्क्स की जो है सूजी बेट्स है वो लगातार फ्लॉप चल रही है, लेकिन सबसे बड़ी बात कैटे अब्राहम बल्ले से कर दी 96, Bella James 53, Katey Martins 1 111। अगर हम बात करें गेंदबाजी में तो यहाँ से देखिएगा आप लोग, ब्लैक ने पांच विकेट ली थी, जो मैंने आप लोग को बोला था कि आपके डिफरेंशियल कैप्टन वीसी की रोल अदा करते नजर आ सकती है। मॉली लो पाँच ओवर सात रन तीन विकेट, ये आपके लिए भी डिफरेंशियल पिक हो सकती है इस मैच में। एडन कार्सन पाँच में पंद्रह एक विकेट और हेले जॉनसन ने पाँच में बीस रन देके एक विकेट ली है। साथ में सोफी एल्डरसो चार ओवर आठ run zero wicket. Spin department आपको कार्सन और सोफी एल्डरसो निभाते हुए नजर आने वाली है। इसके बाद जो मैच नंबर टू खेला गया था वहां पे ओटैगो स्पार्क्स की पहले बल्लेबाजी आई थी। टॉस का मैं क्यों कह रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मान लो कि ओटैगो की पहले गेंदबाजी आता है तो सामने वाले टीम को डेढ़ सौ एक सौ सत्तर तक जाकर निपटा देंगे मैक्सिमम, और इनका जब बल्लेबाज है वो दो से तीन या चार विकेट खो के लक्ष्य को हासिल कर लेगी। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आपको टॉस के अकॉर्डिंग ही फाइनल टीम बनाने होंगे और आपको दो बजे के आसपास उठने होंगे इस मैच के लिए। बल्लेबाजी में सूजी बेट्स का लगातार ओडीडी में गलत फॉर्म चल रहे थे इसका, लेकिन टी ट्वेंटी में भाई साहब फेंटी लगा दी है और सूजी बेट्स ने। और आपके लिए मैं बोलूंगा कि कैप्टन वीसी की भी ऑप्शन बन सकती है। सूजी बेट्स ने किए थे छह रन, कैटे अब्राहम बाईस, सी ब्लैकली चौंतीस, पॉली इंग्लिश सिक्सटी एट, इसके अलावा यहाँ से हैली जॉनसन सात, कैटी मार्टिन उनचास रन, बेला जेम्स ग्यारह, कार्सन अठारह, इमा ब्लैक बारह, सोफी ओल्डरसो जीरो और मॉली लो ने की थी यहाँ से दो रन। बात करेंगे गेंदबाजी में तो आपको नजर आ जाएगी इमा ब्लैक दस ओवर तेईस रन तीन विकेट, मॉली लो सात ओवर सैंतीस रन जीरो विकेट, जॉनसन छः ओवर तेईस रन एक विकेट, इब्राहिम सात में तैंतीस रन एक विकेट, एडन कार्सन 10 ओवर 31 रन 3 विकेट और सोफी एल्डरसो ने 5 ओवर सत्ताईस रन देके एक विकेट ली थी। एक बात और ध्यान में रखिएगा कि ओमेन मैच में आपको ऐसा भी देखने को मिल सकता है कि जो स्पिन बॉलर होती है स्पेशली सोफी ओल्डरसो, ये आपको कभी-कभी डेथ में भी गेंदबाजी करते नजर आ जाएंगी। जब इनकी टीम वन साइडेड विन करती रहती है सेकेंड इनिंग गेंदबाजी में, तो सोफी एल्डरसो अपना स्पेल जो है वो लास्ट में लेके आएंगी और लास्ट में विकेट टेकर गेंदबाज के रूप में ये उभर के आपके सामने आ जाएंगी। बाकी मैं तो बोलूंगा एक जीएल कॉम्बो में आप लोग एडन कार्सन और सोफी एल्डरसो को कैप्टन वीसी जरूर रोटेट करना अगर इनकी पहली गेंदबाजी आए तो। अब चलिए हम बात कर लेते हैं सामने की जो टीम है उसको लेके दोस्तों, नॉर्दर्न ब्रेव को लेके। तो नॉर्दर्न ब्रेव का जो यहाँ पे है वो I think एक मैच जरूर खेला गया था सेंट्रल हिंट्स के साथ। और सेंट्रल हिंट्स दोस्तों आप लोग देखिएगा ऊपर में ओटैगो के साथ वन साइडेड हार के आ रही है, वो सेंट्रल हिंट्स इसको पानी पिला दी। इसका मतलब है आप यहाँ से भी फाइंड आउट कर सकते हो कि सामने की जो टीम है ओटैगो स्पार्क्स वो काफ़ी मजबूत टीम रहने वाली है। अगर हम बात करेंगे गेंदबाजी में तो के नाइट सात ओवर उनचास रन देके एक विकेट लिया। इसके अलावा नैन्सी पटेल आपके लिए मस्ट मस्ट पिक में से एक मैं बोलूंगा, छह ओवर पैंतालीस रन जीरो विकेट। उसके बाद यहाँ पे एम हाइड आठ ओवर अड़तालीस रन दो विकेट, लूसी बॉचर नौ में छप्पन रन दो विकेट, सार्सफील्ड सिर्फ चार ओवर डालिए, इसके ऊपर ध्यान दीजिएगा, तीस रन जीरो विकेट, कैटी एंडरसन दस ओवर तैंतालीस रन दो विकेट और इमा बेकर ने छह ओवर बाईस रन देके एक विकेट ली है। इसमें एक प्लेयर का मैं नाम बोलना चाहूँगा टेम्पलेटन, स्क्वाड में है, मोस्ट प्रोबेबली आपको खेलते नजर आ जाएंगे और खेलती है तो मेरे लिए वो मस्ट पिक में से एक बन जाएंगी, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे बल्लेबाजी में तो केट एंडरसन ने 54 रन भी की है, हॉली टॉप छः, नैन्सी पटेल 36 रन, एस बारीवल पचपन, इसके अलावा नैमी मैथ्यूज जीरो, लूसी बॉचर इक्कीस, एम हाइड चार, जो आपको गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी दोनों से पॉइंट देगी। और अगर एम हाइड की पहले गेंदबाजी आती है तो मैं इसको मस्ट पिक कैटेगरी में रखूंगा। सर्सफील्ड एक की थी, के नाइट तीन और इमा बेकर ने डाली थी, मीन्स की थी चार रन। यहाँ डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर ले तो यहाँ पे डेथ में डाली थी लूसी बॉचर और यहाँ से आपको कभी कभी दिखेंगे केट एंडरसन के साथ एनसी पटेल भी। और एम हाइड स्पेशली अगर बात करें डेथ में, एम हाइड, लूसी बॉचर और केट एंडरसन आपको डेथ में गेंदबाजी करते नजर आ जाने वाली है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा जरूर। और चलिए इससे पहले भी देख लेते हैं, इनका भी सेंट्रल हैंड्स के साथ दो मैच हुआ है। वहाँ पे पहले मैच में क्या हुआ था तो पहले मैच में भी इनको हार सामना किया करना पड़ा था, जहाँ पे गेंदबाजी में के नाइट दस ओवर अड़तालीस रन देकर तीन विकेट ली थी, नैन्सी पटेल यहाँ से दस ओवर में चौवन रन देकर जीरो विकेट ली थी। और नीचे आइएगा तो इमा बेकर एक में पंद्रह दी थी, एम हाइट दस में चौवालीस रन एक विकेट, सर्सफील्ड दस ओवर अंठावन रन दो विकेट, लूसी बॉचर छः ओवर अट्ठाईस रन एक विकेट और कैट एंडरसन ने सिर्फ तीन ओवर यहाँ पे डाली थी। बल्लेबाजी में बात कर लें, कैट एंडरसन के बल्ले से रन निकल रहा है और ये एक्स न्यूजीलैंड प्लेयर है, तो इसलिए इसको आप लोग जरूर मेंशन कीजिएगा अपनी टीम में captain VC, mini GL, GL, यहाँ तक भी आप लोग स्मॉल लीग में भी कैट एंडरसन को कैप्टन वीसी ट्राई कर सकते हो। हॉली टॉप 19 run, Nancy Patel zero, Sam Barriball technical sounded player में से एक सोलह run, Naomi Matthews ex Ireland women player और यहाँ से ट्वेंटी थ्री की थी, Lucy Boucher GL mini GL की अच्छी खासी पिक है छः, अलीसा राउत चौदह, एम हाइड छः रन, सर्सफील्ड पच्चीस रन, इमा बेकर एक और के नाइट यहाँ से की थी सत्रह रन। एक बात आप लोग ध्यान में और रखिएगा, अगर अगर यहाँ से नॉर्दर्न ब्रेव की पहले गेंदबाजी आए ना तो आप यहाँ से उनके गेंदबाज के ऊपर स्टिक कर सकते हो, क्योंकि आपको गेंदबाजी में जो भी पॉइंट दे, लेकिन उनका बल्लेबाजी आना ऑलमोस्ट तय है और बल्ले से अगर बीस पच्चीस कर देती है तो फिर आपके लिए वो बोनस का काम करते नजर आ जाएंगी। और इस सब पैटर्न को मैं जो है ज़रूर अपने फाइनल टीम में कवर करते आपको नजर आ जाऊंगा। और यही एक रीज़न है कि वोमेन सुपर स्मैश हो, मेन सुपर स्मैश हो, टी ट्वेंटी का फॉर्मेट हो या ओ डी टी का फॉर्मेट हो, या फिर दोस्तों रिसेंटली लास्ट के दस टेस्ट मैच की बात करें, सभी जगह हम लोगों ने अगर अस्सी से नब्बे परसेंट कंटेस्ट को विन किए हैं तो यही लॉजिक निकलता है कि मैं लास्ट के बीस पच्चीस मिनट में काफ़ी मेहनत करके टेलीग्राम पे टीम प्रोवाइड करवाता हूं, ऐसा मुझे लगता है। बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके जरूर इस बात को कहना कि क्या मैंने जो बोला वो सही बात था या फिर दोस्तों गलत बात था। अब आइए आज के डेट में दोनों टीम के बीच में खेला गया था टी ट्वेंटी का मुकाबला, उसको देख लेते हैं कि क्या हुआ था और हम लोगों के लिए मैच बेहतरीन में से एक गया था। बात करेंगे यहाँ से ओटैगो को लेकर, पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे खड़ा कर दिए थे कितने, एक सौ चौवन रन, जहां पे सूजी बेट्स की थी सेवेंटी सिक्स, पॉली इंग्लिश ने की थी अठारह रन। पॉली इंग्लिश यहाँ पे टी ट्वेंटीज़ में आपको ओपन करते दिखेगी और ओडीडी में आपको नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पाँच यहाँ पे बल्लेबाजी करते नजर आएंगी। कैटी मार्टिन सात रन, इसके अलावा कैटी ब्राहम नौ, सी ब्लैकली सोलह, बेला जेम्स दस ग्यारह और यहाँ से मैडिना ने की थी तीन रन। बात करेंगे गेंदबाजी में सामने की टीम से नैन्सी पटेल चार ओवर सत्रह रन एक विकेट, के नाइट एक ओवर सात run zero wicket, Lucy Boucher एक ओवर दस run zero wicket, M Hyde तीन में तीस रन एक विकेट, कैटी एंडरसन दो ओवर बाईस रन जीरो विकेट, सार्सफील्ड एक over नौ रन जीरो विकेट। स्पेशली ध्यान आपको देना है एम टेम्पलेटन के ऊपर, चार ओवर सत्ताईस रन एक विकेट खेलती है तो मैं इसको मस्ट पिक जोन में रखने वाला हूं। इसके बाद अगर बल्लेबाजी में बात कर लेंगे, एंडरसन मैडम के बल्ले से रन नहीं निकला था सात रन, लूसी बाउचर बाईस, लूसी बाउचर आपको टी ट्वेंटीज़ में दिख जाएगी ओपन करते और ओडीडी में आपको नंबर पाँच, नंबर छः, नंबर सात पे खेलते नजर आ जाने वाली है। सेम बैरीवल पाँच, नैन्सी पटेल अठारह, एम टेम्पलेटन चौदह, जी हैरिस नौ रन, टेस वाकलिन एक, हॉली टॉप आठ, एम हाइड जीरो और सार्सफील्ड ने यहाँ से की थी एक रन। गेंदबाजी में अगर बात कर लें तो यहाँ से इमा ब्लैक ने चार ओवर पंद्रह रन देके दो विकेट ली थी और हमारे वीसी भी थे I think इस मैच में। एम लो चार ओवर इक्कीस रन दो विकेट, एडन कार्सन चार में सत्रह रन एक विकेट, सोफी चार ओवर सत्रह रन एक विकेट, मैडिना दो में दस रन जीरो विकेट, कैटे इब्राहिम दो ओवर दस रन एक विकेट। अब दोस्तों चलिए अब हम देख लेते हैं अपना ड्रीम इलेवन का टीम। मैंने भी दोस्तों इस मैच का बिल्कुल टीम अभी बनाया नहीं है, आप लोग के सामने चलते हैं, सामने टीम बनाते हैं, देखते हैं क्या क्रेडिट का इशू है। और अब देख लीजिए, सुन लीजिए ध्यान से, बीबीएल सामने में है, ठीक है, बिग बैश लीग आपके सामने में होगा। इसके अलावा कबड्डी भी वैसे सब आपके सामने में है, जो कि हमारे पीआर फैमिली का one of the best tournament में से एक रहेगा कबड्डी, ऐसे मैं कह सकता हूँ अपने दावे के साथ। उसके बाद आप लोगों को सामने और भी बहुत सारे टूर्नामेंट्स दिख जाएंगे, तो वहाँ पर आप लोग एक काम ज़रूर करना भाई, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अपने पास स्पोर्ट्स ही एप्लीकेशन को रखना ही, क्योंकि वहाँ पे बेनिफिट क्या है ना कि आप मिनिमम एक बैट्समैन को ट्राई कर सकते हो और ये आपके लिए सबसे बड़ी पॉकेट रॉकेट साबित होने वाली है वोमेन प्लस डोमेस्टिक मैच में, क्योंकि वहां से मुझे ज़्यादा ऑलराउंडर प्लेयर चाहिए। और आपको एक काम जरूर करना है कि मैं जैसे आपको टीम दूँ, ठीक है, मैं मान लो कि स्पोर्ट्स प्लस इलेवन चैलेंजर्स दोनों पे एक सेम पैटर्न है जहाँ पे आप मिनिमम एक बैट्समैन को ट्राई कर सकते हो। बाकी के एप्लीकेशन के लिए मैं एक टीम आपको देता हूँ। तो आपको ऐसा करना है कि आपको स्पोर्ट्स प्लस इलेवन चैलेंजर्स उनमें से किसी एक ऐप पे जरूर खेलना है वो मैच को। मैं तो रिकमेंड करूंगा कि ज़्यादा स्पोर्ट्सी पे खेलें और बाकी के जो चार पाँच एप्लीकेशन है या फिर दुनिया में आपके पास जो भी एप्लीकेशन है जहाँ पे आपको तीन बैट्समैन मैंडेटरी है लेना, वहाँ पे आप एक तरह का पैटर्न बनाकर टीम खेलें और दोनों पैटर्न को आपको फॉलो करना चाहिए, क्योंकि एक होता है बैक रिबैक वाला सीन कि आपने मान लो कि अगर इन ऐप पे हारा तो भाई स्पोर्ट्स ही आपका वहाँ पे रिकवर कर देगा। और दोस्तों मेरा अधिक टाइम ऐसा होता है कि आपको सभी जगह पे बेस्ट टीम ही मिलेगा, ऐसा मुझे खुद में लगता है और मैं टीम भी ऐसा परफॉर्मेंस रिसेंटली कर रही है। मैं टीम में चलिए अब बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। बहुत बड़ा अलग करना हो तो दोस्तों पॉली इंग्लिश आपके लिए पॉकेट रॉकेट तगड़ी पिक बन जाएंगी, जरूर इसके ऊपर ध्यान दीजिएगा अगर ओटैगो की पहले गेंदबाजी आए तो। लेकिन विकेट के पीछे कैटी मार्टिन होती है तो इसको ड्रॉप करना भी अपने आप में भारी भरकम रिस्की रहने वाला है। और यहाँ से बात करेंगे बल्लेबाजी में सूजी बेट्स को मैंने ट्राई किए हुए हैं, ये आपके लिए बेहतर में से एक पिक बन जाएंगी। इसके अलावा कैट एंडरसन को मैंने ट्राई किए हुए हैं जो कि आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट देने वाली है। अगर आप चाहो इसके अलावा तो एस बैडीबल को ट्राई कर सकते हो, बैटिंग में टेक्निकल साउंडेड प्लेयर हैं और आपको अच्छे खासे पॉइंट देते नजर आ सकती है। या फिर आप लोग यहाँ से ट्राई कीजिए सी ब्लैकली को, स्पेशली जब इनकी पहले बल्लेबाजी आए तो, और कुछ अलग करने का मन करे तो बेला जेम्स भी आप लोगों के लिए अच्छी खासी पिक बन के सामने आ सकती है। इससे पहले हम बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। तो मैंने यहाँ से हैली जॉनसन को ट्राई किया हुआ है, इसके अलावा मैंने लिए हैं यहाँ से नैन्सी पटेल को। अगर टेम्पलेटन खेलती है तो मेरे टीम में कंफर्म रहेगी। कैट एब्राहम को मैंने ट्राई किए हैं। अब देखो मुझे नंबर चार ऑलराउंडर के तौर पे लूसी बाउचर चाहिए, बट आप अगर लूसी बाउचर को लेते हो तो फिर आपको क्रेडिट का भारी भरकम इशू देखने को मिल सकता है। और अगर फाइनल टीम में हैली जॉनसन नहीं खेलती है तो मैं इसके जगह पे एल बाउचर को जरूर लेके जाऊंगा। गेंदबाजी में बात कर लेंगे ईमा ब्लैक, कार्सन और सोफी वोल्टर्स हो, ये तीन चाहिए। इस तीनों को लेके मैं सोच भी नहीं सकता हूँ ड्रॉप करना। एम लो अगर दोस्तों इनकी सेकंड गेंदबाजी आती है तो मैं इनको ट्राई करने का ज़रूर भारी भरकम कोशिश करने वाला हूँ। इसके अलावा अगर यहाँ से NBW का पहले गेंदबाजी आए तो आप लोग यहाँ से ट्राई कर सकते हो एम हाइड को या फिर के नाइट को। लेकिन जिसके ऊपर किसी का ध्यान नहीं है दोस्तों उसका नाम है सर्सफील्ड, आपके लिए बेहतरीन में से एक पिक बन जाएंगी। मैं रिकमेंड करूंगा कि इसको ट्राई कीजिए आप लोग, सर्सफील्ड या फिर एम हाइड, इन दोनों में से किसी एक को ट्राई करना चाहिए आपको। अगर आप चाहते हो अलग करना तो सर्सफील्ड के साथ जाइए, लेकिन फिर आप यहाँ से जो है वो आप केटी मार्टिन जैसे प्लेयर को ड्रॉप करना पड़ेगा, आप नहीं ले पाओगे। तो उसको पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए मैंने फिलहाल यहाँ से एम हाइड को लिया हुआ है। और बैटिंग से दोस्तों आपको फिर से भारी भरकम इशू होगा, क्योंकि अगर आप यहाँ से लेते हो कैटी मार्टिन को तो फिर आपको ड्रॉप करना पड़ेगा यहाँ से किसको, किसी बड़े प्लेयर को। लेकिन मैं यहाँ पर किसी भी बड़े बड़े प्लेयर को ड्रॉप करने के मूड में नहीं हूँ, तो मैंने यहाँ से बेला जेम्स को अगर मैं लेता हूँ यहाँ से तो आप देखिएगा एक बात और कि यहाँ से फिर आप कैटी मार्टिन को ले नहीं पाओगे। तो मैंने यहाँ से बेला जेम्स को ड्रॉप करके कैटी मार्टिन को लिया हुआ है। अब आपके पास बचेगा आठ क्रेडिट। अब आप बताओ मुझे कि आप टीम मैनेज कैसे करोगे, तो आप जाओगे बॉलिंग में, आप किसको ड्रॉप करोगे? मैं तो रिकमेंड नहीं करूँगा आपको कि कार्सन जैसे प्लेयर को ड्रॉप करो, क्योंकि मैं गेंदबाजी के साथ वुमेन मैच में बिल्कुल भी रिस्क लेने वाला नहीं, नहीं हूँ इस मैच में।
तो अब आपके पास जो ऑप्शन बचता है वो मुझे कोई बेहतरीन पिक तो नज़र नहीं आ रही है बल्लेबाजी में। अगर मैं रिकमेंड करूँ कि सूजी बेट्स को ड्रॉप करो तो भाई अपने आप में ये बहुत तगड़ी प्लेयर है, इसको ड्रॉप करना इसका मतलब ये है कि आप भारी भरकम रिस्क लेकर उतरना चाह रहे हो इस मैच में और वो आपको उल्टा भी पड़ सकता है। सूजी बेट्स नो डाउट्स अभी ओडीडी के टूर्नामेंट में फॉर्म में नहीं थी, बट बहुत बड़ी प्लेयर है, इसको ड्रॉप करना अपने आप में भारी भरकम रिस्क रहने वाला है। तो फिलहाल दोस्तों मैंने यहाँ से एक अलग कॉल किए हैं, वो मेरे कॉल ऐसा है कि मैंने नैन्सी पटेल को ड्रॉप करके यहाँ से अपनी टीम में एम हाइड या फिर सार्सफील्ड, इन दोनों को मैं ट्राई करूँगा और मैं अपनी टीम से ड्रॉप कर दूंगा किसको, मैं ड्रॉप कर दूंगा यहाँ से नैन्सी पटेल को। अब मेरे पास साढ़े आठ क्रेडिट बचते हैं और मैं उस कंडीशन में जी हैरिस अगर प्लेइंग इलेवन में होती है, सुनिएगा ध्यान से, ये आपको ऑलराउंडर पैकेज के रूप में काम करते नजर आ जाएंगी। तो दोस्तों हम लोग यहाँ से जी हैरिस को ट्राई करके ले जाएंगे, जो कि आपको maximum bowling plus low quality की बैटिंग दे सकती है। तो एक बात यह भी है कि आप लोग ड्रीम इलेवन पे इस मैच में थोड़ा सा कम इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। टीम Preview को लेकर बात कर लें तो मैंने यहाँ से कैटी मार्टिन को लिया हुआ है, इसके अलावा मैंने लिए हैं सूजी बेट्स को, कैटी एंडरसन और जी हैरिस को। फिर ऑलराउंडर से मैंने लिए हैले जॉनसन, कैटी इब्राहिम को। बॉलिंग से बात कर लें Sarsfield, Emma Black, E Carson, Sophie Olderso और एम हाइड को मैंने ट्राई किए हुए हैं। ये अपना ड्रीम इलेवन का टीम है। बाकी ड्रीम इलेवन जैसे ही जो ऐप होंगे जहाँ पे आपको क्रेडिट का इशू नहीं होगा, वहाँ पर आपको कुछ ऐसे टीम बनाने होंगे इस मैच में। वहाँ पे आप क्या करोगे, आइए हम थोड़ा सा माई फाइव इलेवन की दुनिया में घुसते हैं, चलते हैं, देख लेते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में आप मार्टिन को ले लीजिए। बैटिंग में बात कर लेंगे तो आपके पास अच्छी पिक बन जाएंगी। मैं रिपीट कर रहा हूँ, अगर जॉर्जिया हैरिस खेलती है तो जरूर ट्राई कीजिएगा आप लोग इसको। इसके अलावा मैं यहाँ से जाऊँगा अपनी टीम में सूजी बेट्स को लेकर, कैटी एंडरसन को लेकर। अब पहले बात करते हैं ऑलराउंडर से, तो मैंने यहाँ से नैन्सी पटेल को लिया हुआ है। लूसी बॉचर को मैं लेना चाहूँगा अपनी टीम में। फिलहाल मैं जाऊँगा यहाँ से कैटी इब्राहिम के साथ और हेले जॉनसन के साथ। बॉलिंग में बात कर लेंगे तो मैंने यहाँ से ऑल्डरसो और मैंने लिया है यहाँ से इमा ब्लैक, एडन कार्सन, इन तीन को तो लेना ही है। अब आपको लेने हैं दो प्लेयर, वो किसको ट्राई करोगे वो देखिए आप लोग, वो आप लोग यहाँ से ले लेना अपने टीम में। चाहो तो वहाँ पे आप लीजिएगा लूसी बॉचर को और बैटिंग में आप लोग ट्राई कर लीजिएगा एम एस बैरीवाल को, ठीक है। ये आपका टीम कुछ ऐसा बन जाएगा। लूसी बॉचर के जगह पे आप लोग यहाँ से जो है ट्राई कर सकते हो किसको, अब आपके ऊपर मैं बिल्कुल छोड़ रहा हूँ, Lucy Boucher plus Nancy Patel या दोस्तों सर्सफील्ड या यहाँ से एम हाइड, ये मैं आपके ऊपर कॉल दे रहा हूँ। मैं अपना फाइनल टीम आप लोगों को जरूर दिखाऊंगा टेलीग्राम पे। टीम Preview यहाँ पे देखिएगा तो मैंने कैटी मार्टिन को लिया हुआ है, फिर Suzie Bates, Katie Anderson, S Berrywell, Nancy Patel, Kate Abraham, Hayley Johnson, Lucy Boucher. Bowling में ओल्डरसो, इमा ब्लैक और एडन कार्सन। अब चलिए उन एप्लीकेशन को एक बार देख लेते हैं जहां पे आप मिनिमम एक बैट्समैन को ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों आइए यहीं पे बात कर लेते हैं कि वहाँ पे आपको करना क्या है। वहाँ पे आपको जी हैरिस को ड्रॉप कर देनी और आपको ट्राई कर लेनी एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर या तो एन पटेल या लूसी बॉचर। और दोस्तों अगर आप मान लो कि क्रेडिट जहाँ पे आपको बिल्कुल इशू नहीं आ रहे हैं वहाँ पे आप लोग जरूर इन दोनों को ट्राई कीजिएगा, अदरवाइज आप लोग यहाँ से ट्राई कर लीजिएगा सर्सफील्ड और यहाँ से एम हाइड को। चलिए फिलहाल मैं अपना टीम एसी को लेकर चलता हूँ जी हैरिस को ही, और इस टीम को मैं सेव कर लेता हूँ। कैप्टन बीसी की बात करेंगे उससे पहले मैं आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा।
दोस्तों रिक्वेस्ट है ऐसा कि अभी जो आप वीडियो को देख रहे हो उसको थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे ले जाओगे। जैसे ही आप स्क्रॉल करके नीचे ले जाओगे आपको यहाँ पे दिख जाएंगे सब्सक्राइब, इसके ऊपर क्लिक करके दोस्तों आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेने, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल कर लेने हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे दिखेंगे लाइक वाले सेक्शन, दोस्तों इसके ऊपर भी क्लिक करके आप लोगों को ज़रूर वीडियो को लाइक कर देने हैं, क्योंकि जब भी मैं देखता हूँ कि पाँच सौ प्लस लाइक्स होते हैं आपका टीम वहाँ पे बेस्ट जाता है। चाहे किसी भी वीडियो को जाकर रिसेंटली देख लो, 500 प्लस लाइक्स जिस पे भी गया है वहाँ पे दोस्तों हमारे अल्ट्रा क्लीनशिप ही आती है ऑलमोस्ट। तो हो सकता है एक टोटका भी हो सकता है कि 500 प्लस लाइक्स में हमारा टीम क्लिक करे। बाकी सब्सक्राइब से क्या होगा कि मैं जो भी वीडियो दूंगा सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा। और कमेंट सेक्शन में आके दोस्तों आपको एक प्यारा सा जरूर कोई कमेंट करना है। यहाँ पे आपको सबसे टॉप में दिख जाएंगे टेलीग्राम चैनल के लिंक, इसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम से भी जाके जरूर जुड़ जानी है। और लास्ट के सात से दस मिनट में अपना कैप्टन वीसी भी आपको इसी कमेंट में पिन करके दे दूंगा, तो आपको वहां से भी जाके एक बार विजिट कर लेने हैं। अब चलिए मैं बात करता हूं कैप्टन वीसी की। पहले मैं बात करता हूं पांच कैप्टन वीसी आप किसको बीस टीम में रोटेट कर सकते हो। तो पांच में पहले मैं बोलूंगा ये दो आपके लिए बेहतरीन कैप्टन वीसी की पिक बन जाएंगी। इसके अलावा आपके लिए ये तीन बेहतरीन कैप्टन वीसी की पिक बन सकती है। कुछ अलग करने का मन करे तो आप इन तीन को भी कैप्टन वीसी आपस में रोटेट कर सकते हो। स्मॉल लीग में बात करें तो आपके लिए बेहतरीन पिक बनेगी यहाँ से हैली जॉनसन और कैटी इब्राहिम। एक को कैप्टन दे दो और एक को वीसी दे दो अपनी टीम का। फिलहाल मैंने अपनी टीम में कैप्टनसी दे रखा है कैटी इब्राहिम को और वीसी मैंने दे रखा है हैली जॉनसन को। ये आपको अपोजिट भी मेरे फाइनल टीम में देखने को मिल सकते हैं। सेम आपको सभी एप्लीकेशन पे ट्राई करना है। यहाँ भी मैंने सेम ट्राई किया हुआ है। कैप्टनसी मैं फिलहाल यहाँ पे दे रहा हूँ अपनी टीम में कैटी इब्राहिम और वीसी मैं दे रहा हूँ हैले जॉनसन। ये उन एप्लीकेशन के लिए टीम है जैसे मैफैब हो गया, विजन इलेवन हो गया, रियल इलेवन हो गया, उन सब पे आपको कुछ ऐसा टीम ट्राई करने हैं। बाकी दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कर देने हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए। और दोस्तों एक बात याद रखिएगा कि आप लोगों को मैंने टेलीग्राम पे जो है ऑलरेडी वो सारे एप्लीकेशन दे रखे हैं जहाँ पे मेरे इन्वेस्टमेंट होते हैं। स्पेशली जब ऊपर ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पे आपको पिन मैसेज में दिख जाएंगे वो एप्लीकेशन जहाँ पे बेसिकली मेरे इन्वेस्टमेंट होते हैं। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आपके पास दोस्तों कोई एप्लीकेशन हो ना हो, लेकिन स्पोर्ट्स ही जरूर होना चाहिए जहाँ पे हम लोग अच्छे खासे प्रॉफिट रिसेंटली किए हुए हैं। ठीक है, तो चलिए एंजॉय करके आप लोग आराम से कंटेस्ट ज्वाइन करना स्टार्ट कर दीजिए। अगर आपको खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस आ रहा है तो कि अगर पी आर वाई नहीं भी जग पाता है तो मैं टीम लगा लूँगा, तो ज़रूर आप लोग कंटेस्ट ज्वाइन करके रख सकते हो। और ये मैच फिलहाल exchange22 पे ऐड नहीं किया गया, जैसे ऐड कर देगा मैं आप लोग को इन्फॉर्म भी कर दूंगा और आप लोग वहाँ पर जाकर जरूर वाइसल मल्टीबैगर पिक कीजिएगा।